अभी कुछ दिनों पहले हमने आपको बताया था कि बिहार में पहली बार लड़कियों ने लड़कों के मुकाबले नौवीं में एडमिशन लिया था। ये खुशी की बात है, लेकिन वो स्कूल जाकर भी क्या करेगी अगर उस स्कूल में शौचालय की सही व्यवस्था नहीं रहेगी? ऐसे स्कूल में वो कैसे रह पाएगी? वो भी बिहार की राजधानी पटना का जब ये हाल है तो बाकी जिलों का क्या हाल होगा, जरा सोच के देखिए। नमस्कार, स्वागत है आपका जनता जंक्शन में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। आज हम आपको बताएंगे कि बिहार की राजधानी पटना के सरकारी स्कूलों में लड़कियों के लिए जो व्यवस्था है शौचालय की, वो कैसी है। दरअसल हाई कोर्ट ने पटना के सभी कॉलेज और पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय और पटना नगर निगम की सीमा के सरकारी स्कूलों की जांच करवाने का फैसला किया था और उसकी जिम्मेदारी कोर्ट ने अर्चना सिन्हा शाही, अनुकृति जयपुरियार और अमरीशा श्रीवास्तव को दी थी और तीन सदस्य समिति का गठन किया था, जिसका मकसद शौचालय के बुनियादी ढांचे की वास्तविकता जानना था। जब ये टीम जांच के लिए निकली थी तो वो ये बात जानकर हैरान थी कि नाला रोड पर बापू स्मारक बालिका उच्च विद्यालय के परिसर से चार स्कूल एक साथ चल रहे थे, जिसके बाद समिति ने शास्त्री नगर के सरकारी कन्या मध्य विद्यालय, लालजी टोला में कन्या मध्य विद्यालय, यारपुर में आदर्श कन्या मध्य विद्यालय, अमला टोला में कन्या मध्य विद्यालय, कदमकुआ में लोकेश्वरी बालिका उच्च विद्यालय और पुनी चक में राजकीय कन्या मध्य विद्यालय का उल्लेख किया। फिर समिति ने संस्थानों में निधियों की कमी के साथ साथ नियमित सफाई कर्मियों पर भी प्रकाश डाला। समिति ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि इन स्कूलों में छात्राओं के लिए शौचालय और अन्य बुनियादी ढांचे नहीं हैं और कहीं-कहीं फंड की कमी और नियमित सफाई कर्मियों की कमी के कारण वहां की स्थिति खराब है। जिसके बाद इसकी रिपोर्ट समिति ने हाई कोर्ट के सामने प्रस्तुत की। फिर सुनवाई हुई और सुनवाई के दौरान लोकेश्वरी गर्ल्स हाई स्कूल की प्रिंसिपल अलका सिन्हा ने बुधवार को Patna Highcourt के सामने उच्च न्यायालय को खुद शौचालय की सफाई करते हुए तस्वीरें दिखाई। अलका ने शौचालय के उचित रख रखाव के लिए मानव संसाधन और धन की कमी सहित कई बाधाओं का हवाला दिया। फिर कोर्ट ने बांकीपुर गर्ल्स हाई स्कूल के प्रिंसिपल को बुलाया और उन्हें एक अच्छी खासी डांट लगाई। कोर्ट ने कहा कि father of the nation Mahatma Gandhi को जानते हैं, उनके बारे में पढ़े हैं, शर्म आती है आप लोगों को कोर्ट में बुलाकर। आगे उन्होंने कहा कि आप कैसे शिक्षण संस्थान को चलाते हैं, कोर्ट में आकर झूठ बोलते हैं। शिक्षण संस्थान घर के समान होता है, जब आप अपना घर साफ रख सकते हैं तो फिर शिक्षण संस्थानों को क्यों साफ नहीं रखते। कोर्ट ने जब स्कूल के प्रिंसिपल से सवाल करना शुरू किया तो उनकी स्थिति देखने लायक थी। कोर्ट ने उनसे पूछा कि आपको पता है कि देश का भविष्य आपके हाथों में है, उन्हें कैसी जानकारी दे रहे हैं आप। आगे कोर्ट ने कहा कि पटना शहर स्मार्ट सिटी में शुमार है और यहाँ के गर्ल्स स्कूलों में शौचालय नहीं है और जहाँ शौचालय है तो साफ नहीं है, ये जानकर आपको अच्छा लगता है। कोर्ट के इन सवालों से प्रिंसिपल के होश उड़ गए थे। फिलहाल ऐसी हालत को देखते हुए Patna Highcourt ने शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव को निर्देश दिया है कि वो इन स्थानों पर छात्राओं को सभी आवश्यक सुविधाएं प्रदान करने के लिए धन आवंटन और अन्य आवश्यक कार्रवाई के बारे में व्यक्तिगत क्षमता में जवाब दाखिल करें। कोर्ट ने मामले की दोबारा सुनवाई के लिए 15 अप्रैल की तारीख तय की है।
ये बहुत शर्म की बात है कि बिहार की राजधानी का ऐसा हाल है तो बाकी जिलों का क्या हाल होगा। बड़ी बड़ी बातें करने में तो सब आगे रहते हैं, लेकिन जमीनी स्तर पर कोई कुछ करने के लिए तैयार नहीं। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ देखते रहे Janta Junction. हमें Youtube पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे लाइक करें और Twitter पे फॉलो करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम इसी तरह बेबाक अंदाज में पत्रकारिता करते रहे तो स्क्रीन पर दिख रही डिटेल्स पर डोनेशन दें। धन्यवाद।